सुनाली बेंदरे ने बताया उनकी जिंदगी में क्या हमियत रखते थे उनके लंबे बाल बलेवुड एक ट्रेस सुनाली बेंदरे इन दिनों अपनी जिंदगी को एक बार फिर से ने धंग से जी रही है एक ट्रेस सुनाली इन दिनों अपने cancer की जंग से लड़ रही है पिछले साल जुलाई में सुनाली को अपने high grad cancer के बारे में पता चला था जिसके बाद वे आई यॉर्क में treatment करने पहुंची दो महीने पहले ही सुनाली नियूर्क से इलाज करवा के वापस मुंबाई लोटी हैं लेकिन अभी वे कैंसर फ्री नहीं हुई है अपने चेयाकब के लिए उन्हें नियूर्क फ्रीटमेंट के लिए जाना होता है हाल ही मैं सुनाली एक इवेंट में पहुंची जहां उन्होंने अपने हाई ग्रेहड कैंसर को लेकर खुल कर बाते की इतना ही नहीं सुनाली ने अपने बालों के लेकर भी खूब जबाव दिये सुनाली ने बताया कि उनको अपने लंबे बाल बेहत पसंद थे लेकिन अब मेरे बार चोटे हो गए हैं तो इससे भी मुझे फायदा है, मुझे अब तयार होने में कम समय लगता है, मैं खुद को positive रखती हूँ, खुद से बात करती हूँ कि बाल नहीं है तो कोई बात नहीं, शरीर बदल गया है, लेकिन कोई बात नहीं, सोनाली ने आगे बताया कि जब मेरे बाल लंबे थे तो मै अपने बालों से अपना चेहरा छुपाया करती थी, सोनाली ने आगे बताया कि एक एक ट्रेस और मॉडल के लिए उसके बाल और चेहरा बहुत अहम चीछ होती है, मैंने अपने करियर में हर हेर प्रोड़क को इंडोर्स किया है, हेर और लुक्स ही मेरी कमाई का जरिया रहे है, जब मुझे अपने कैंसर के बारे में पता चला और यह कि अब मुझे मेरे बालों को खोना पड़ीगा, मैंने अपनी गर्ल टीम को अपनी भिमारी के बारे में बताया, मैंने उनसे कहा कि आप पता नहीं मैं वापस आभी पाउंगी या नहीं, लेकिन उन्होंने मुझे होसला दिया, मुझे पॉजिटिव किया